मेरे पास ये deffenvechiya का पुराना plant है, जिसे आज मैं छोटे छोटे कट्स काट के cutting करने वाली हूँ। इसमें देखिए ये बल्ब आ रहे हैं, ये बल्ब आ रहे हैं, जिससे नए पौधे ग्रोथ हो जल्दी करेंगे। अब मैं इसका बेस छोड़ दे रही हूँ, बेस चार से पाँच इंच छोड़ कर बाकी कट करके इसमें से छोटी छोटी cutting करके उसे नए पौधे उगाऊंगी। ये देखिए बल्ब देख के ही काटना है, बल्ब कटने ना पाए। मैंने चार से पाँच पाँच cutting इसकी काट ली है। उसके बाद इसका ये पत्तियों वाला ऊपरी हिस्सा छोड़ दिया है। इसको अलग से मैं नए plant लगा दूंगी गमले में। ये बेस है इसका छोड़ दिया। उसके बाद cutting को मैंने एक डब्बे में, मेरे पास मैं cutting डब्बे में ही लगाती हूँ, इस बाद में वो गमले में कर देती हूँ ये जब पौधे उगाते हैं तो। इसको फिर मैंने इस डिब्बे में माटी पहले से डाल रखी थी इस पॉट में। उसके बाद सारी cutting रख के और फिर से इस पर थोड़ी थोड़ी मिट्टी अच्छे से इसको कवर कर दे रही हूँ। ये प्योर गार्डन मिट्टी है, इसमें कुछ भी मिक्स नहीं किया मैंने, इसको अच्छे से कवर कर दिया है। सही से कवर करने के बाद ये देखिए थोड़े थोड़े हल्के हल्के दिख रहे हैं, इसमें पानी कर दिया, पानी डाल दिया। पानी धीरे धीरे अच्छे से एब्जॉर्ब हो जाएगा, मिट्टी सही से एकदम शिफ्ट हो जाएगी, हमें उसको ज़्यादा दबाने वबाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। पानी धीरे धीरे करके आप इसमें थोड़ा थोड़ा डालते रहिए, धीरे धीरे शिफ्ट हो जाएगा पानी, पूरा मिट्टी एब्जॉर्ब कर ले रही है पानी, देख रहे हैं। ऐसे पानी डालते रहिए, कंकड़ वगैरह जो भी हो निकाल दीजिएगा। और ये cutting April माह में आसानी से उगाई जा सकती है, इसलिए मैं मैं थोड़ा लेट हो गई, लेकिन April माह में अभी उतनी ज़्यादा गर्मी नहीं है, तो आप अच्छे से इसकी cutting नर्सरी, बिल्कुल नर्सरी जैसी cutting आप घर पे उगा सकते हैं अगर आपके पास पुराना plant है तो। मैं पंद्रह से बीस दिन बाद आपको इसका रिजल्ट दिखाऊंगी। बिल्कुल इस इसमें बहुत अच्छे अच्छे बड्स आएंगे। मैंने पहले भी इसकी cutting कर चुकी हूँ, इसलिए मैं मैं आपको पंद्रह से बीस दिन के बाद मैंने इस पौधे की भी cutting से ही ये plant grow किया है। देखिए आप कितनी अच्छी।